नमस्कार गाइस, आप सबको आज की न्यू वीडियो में, आज की इस वीडियो में सालासर टेक्नो कंपनी का शेयर प्राइस के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। क्या कुछ इस पे गाइस थर्टी वन जनवरी के दिन स्टॉक पे देखने को मिल सकता है। डेली चार्ट पे एनालाइज कर रहा हूँ, स्टॉक यहाँ से देख सकते हो एक बड़ा रैली दिया है। यहाँ से अगर इसका देखे गाइस वन यहाँ पे लगभग यहाँ से अगर देखा जाए लगभग ज़्यादा दिन नहीं, वन मंथ का ही अगर रिटर्न को देखे स्टॉक का यहाँ पे लगभग वन मंथ पे ही स्टॉक ने जो रिटर्न दिया है देख सकते हो। यहाँ से अगर देखे जनवरी से लेके अभी फरवरी आने वाला है तो एक ही मंथ पे स्टॉक ने लगभग हंड्रेड परसेंट का यहाँ से रिटर्न देता हुआ दिखाई दिया। आज के देखोगे यहाँ पे कैंडल को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे लो भी क्रिएट किया था, बट स्टॉक अगर देखोगे यहाँ से वापस एक बढ़िया बाइंग देखने को मिला स्टॉक पे और 117.60 हाई इसका लो बनाया था, बट क्लोजिंग जो है वो 131.75 पे ही हुआ है। अब इसका अगर देखें यहाँ पे रेजिस्टेंस को तो इसका 140.05 पे फॉलो कर सकते हो रेजिस्टेंस और सपोर्ट ये लो, जो लो बनाया था ये रहेगा। थोड़ा सा लॉन्ग चार्ट पे व्यू करें, वीकली चार्ट पे देखते हैं स्टॉक पे क्या कुछ पैटर्न वगैरह क्रिएट हो रहा है। वीकली चार्ट पे अगर आप लोग यहाँ से देखोगे गाइस, स्टॉक यहाँ से एक अपना इस लेवल को फॉलो कर रहा था, जैसे ही इसका ब्रेकआउट आया तो स्टॉक क्लियरली यहाँ से रैली दिया, कोई भी रिटेस्ट वगैरह स्टॉक पे देखने को नहीं मिला। अब इसका कल के लिए 15 मिनट चार्ट पे देखते हैं कौन कौन सी लेवल्स इस पे इम्पोर्टेंट रहने वाला है। 15 मिनट का अगर चार्ट पे गए स्टॉक को व्यू करें तो यहाँ से स्टॉक एक छोटा सा सपोर्ट लाइन को फॉलो करता हुआ नज़र आ रहा है। तो इसका अगर देखें 15 मिनट चार्ट पे तो यहाँ पे एक सपोर्ट नज़र आ रहा है, तकरीबन देखा जाए तो 123.90 पे। तो ये रहा इसका लेवल। अगर यहाँ से और एक ट्रेड लाइन में ड्रॉ करूँ इस प्रकार से, तो पहला रेजिस्टेंस का अगर ब्रेक आता है तब स्टॉक गाइस यहाँ तक का इजीली जाता हुआ दिखाई देगा। तो ये जो सारे लेवल से आप लोग फॉलो करना, ये रहा 15 मिनट का लेवल और बाकी ये रहा डेली चार्ट का लेवल्स, जो कि खास करके गाइस ये दोनों हैं। मुझसे कांटेक्ट करना है तो अबाउट पे कांटेक्ट मिल जाएगा।